नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, आज की इस video में मैं आपको एक ऐसी विदेशी सब्जी के बारे में जानकारी देने वाला हूं। अगर इस सब्जी को आप अपने खेत में लगा देते हैं तो बहुत ही ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छा रेट देखने को मिलेगा। एक एकड़ में आप पंद्रह से बीस हज़ार रुपये लगा करके एक एकड़ इस सब्जी की खेती कर सकते हैं और सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये किलो ये सब्जी बिकती है, तो एक एकड़ में बहुत ही आसानी से आप पाँच से छः लाख रुपए तक कमा सकते हैं। इस video में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, जैसे इस फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी, खेत की तैयारी, hybrid किस्में, बीज दर और उपचार, बुआई का सही तरीका, खाद और स्प्रे शेड्यूल, सिंचाई कैसे करें, खरपतवार कैसे नियंत्रित करें, कौन से कीट लगते हैं उनकी कैसे रोकथाम करें, कौन से रोग लगते हैं उनकी कैसे रोकथाम करें। तो पूरी जानकारी सही विधि समझने के लिए इस video को आप पूरा देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण video बनाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, मैं बात करने वाला हूं zucchini ki kheti की। कहीं पे इसको चप्पन कद्दू कहा जाता है, कहीं पे zucchini कहा जाता है। ये मुख्य रूप से विदेशी फसल है, लेकिन इस समय जो है इसको भारत में भी लगाया जा रहा है, क्योंकि इसका एक एकड़ में उत्पादन भी काफ़ी अच्छा होता है और प्राइस भी काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये जो खेती है आपको काफ़ी ज़्यादा profit दे सकती है। सबसे पहले बात करेंगे मिट्टी की। देखिए, zucchini ki kheti जो है कई तरह की मिट्टियों में की जाती है, लेकिन रेतीली मिट्टी हो गई, दोमट मिट्टी हो गई, ये इसके लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। अगर मिट्टी का पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से लेकर के छः दशमलव पाँच तक का है तो वो zucchini ki kheti के लिए बेस्ट माना जाता है। यहाँ पे आप इसकी खेती काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। खेत की तैयारी के लिए सबसे पहले आपको जो है किसान भाइयों खेत को साफ़ सुथरा करना है और उसके बाद एक जुताई करनी है। सौ से डेढ़ सौ क्विंटल गोबर की खाद डाल करके आपको जुताई करनी है, मिट्टी को भुरभुरा कर देना है और जितना हो सके गोबर की खाद डालिए। एक एकड़ में आप डेढ़ सौ से दो सौ क्विंटल तक यहाँ पे गोबर की जो खाद है उसको डाल सकते हैं। जितना ज़्यादा गोबर की खाद होगी रासायनिक खाद की ज़रूरत कम पड़ेगी। फिर जो है मिट्टी को भुरभुरा बना लीजिए। मिट्टी को भुरभुरा बनाने के बाद किसान भाई उसमें आप पलेवा कर सकते हैं। फिर जैसे ही पलेवा सूख जाए आप दो तीन जुताई कर दीजिए। जैसे ही आपका जो मिट्टी है वो भुरभुरी हो जाए, आपका जो खेत है बुआई के लिए तैयार हो गया है, तो उसमें अपने इच्छा अनुसार आप क्यारी और बेड बना सकते हैं। अब बात करते हैं कि कौन सी किस्में लगाएं। देखिए, नामधारी की जो एक किस्म आती है एन एस अंठानवे तिरासी, यह जो है हरी zucchini की वैरायटी होती है। इसकी फल की लंबाई दस से बारह इंच होती है। ज़्यादा उत्पादन के लिए यह किस्म जानी जाती है। एक एकड़ में आपको दो सौ क्विंटल तक का यह किस्म जो है उत्पादन दे देती है। जो हमारी दूसरी वैरायटी वो भी नामधारी की एन एस अंठानवे इक्यासी है। ये एक पीली zucchini की वैरायटी होती है। इस किस्म को आप पूरे साल लगा सकते हैं। मुख्य रूप से तीन बार लगाया जाता है, पहला मई जून में, दूसरा सितंबर अक्टूबर में, तीसरा अप्रैल और मार्च में। इसका जो फल होता है वो हरा होता है और ज़्यादा उत्पादन के लिए जो यह किस्म है ये जानी जाती है। और आयरिस की तीसरी हमारी जो वैरायटी है वो है आयरिस की गोल्डन ब्यूटी।
गोल्डन ब्यूटी इसका नाम है। पहली तुड़ाई पैंतालीस साठ दिन में शुरू हो जाती है। इसका जो फल होता है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है। और वज़न की बात करूँ 400 ग्राम से लेकर के साढ़े पाँच सौ ग्राम तक वज़न होता है। तो इसका जब फल होता है पीला और चमकदार होता है। तो आप ये किस्में लगा सकते हैं। ध्यान दीजिए, जो zucchini होती है हरी पीली अलग तरीके की होती है, तो जिस किस्म की आपके एरिया में डिमांड हो आप उसी किस्म को लगाएं। और ध्यान दीजिए, आप किसी भी किस्म को लगाने से पहले आपके एरिया में मिट्टी क्या है, तापमान कैसा है, उन सबको ध्यान दे करके ही आप किसी बीज को खरीदें। ये जो मैं आपको बताता हूँ ये केवल एग्जाम्पल के लिए है। बीज लेने से पहले अपने विवेक का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। और अब बात करते हैं कितना बीज लगेगा और बीज को उपचारित कैसे करेंगे। देखिए, एक एकड़ zucchini की जो खेती है किसान भाइयों, अगर एक एकड़ हमें zucchini ki kheti करनी है तो हमें लगभग एक किलो से लेकर के 1250 ग्राम तक बीज की ज़रूरत पड़ती है। बुआई से पहले बीज को जो है 12 से 24 घंटे के लिए पानी में भिगो देना है। इसके जमा प्रतिशत जो है इससे बढ़ जाता है। और मिट्टी में पैदा हुए जो है जो फंगस होते हैं उनसे बचाने के लिए जो पहले बीज उसको कार्बेंडाजिम दो ग्राम लेना है या फिर थीरम ले सकते हैं ढाई ग्राम। इससे एक किलो बीज को उपचारित कीजिए, छाया में सुखाइए, फिर जो है हमें उसकी बुआई करनी चाहिए। और अब बात आती है कि किस विधि से बुआई करें। बुआई करने का जो सही तरीका है किसान भाइयों वो क्या है। इसकी जो बुआई है मुख्यतः साल में दो बार की जाती है। पहले जनवरी से मार्च तक की जाती है, दूसरी जो है अक्टूबर से नवंबर तक की जाती है। बहुत सारे किसान भाई अप्रैल और मई के महीने में भी करते हैं, तो तीन बार कर सकते हैं। पौधे से पौधे की दूरी चालीस से पैंतालीस सेंटीमीटर रखिए और लाइन से लाइन की दूरी भी आप पचास से जो है साठ सेंटीमीटर रखिए। बीज को दो से ढाई सेंटीमीटर की गहराई में बोइए। बस यही होता है इसकी बुआई का जो सही तरीका। अब बात करते हैं कि इसमें कौन सी खाद डालनी चाहिए। देखिए, एक एकड़ में 50 किलो DAP और उसके साथ में 40 किलो यूरिया, 25 किलो पोटास एमओपी लेकर के हमें बुआई कर देना है। बुआई के समय डाल देना है, या तो आप आखिरी जुताई के समय भी ये चीज़ें डाल सकते हैं। और बुआई के 30 से 35 दिन बाद जिस समय खड़ी फसल हो, फूल आ रहे हो, पौधा विकास कर रहा हो, उस समय आपको 30 किलो यूरिया लेना है और उसमें जो है 5 किलो सूक्ष्म पोषक तत्व या जिंक सल्फेट मिला करके डाल दीजिए। इसके अलावा कोई और खाद डालने की ज़रूरत नहीं होती। और अब बात करते हैं कि सिंचाई का सही तरीका क्या है। देखिए किसान भाई, जो सिंचाई का तरीका होता है आमतौर पर गर्मी के दिन में छः से सात दिन में सिंचाई की जाती है, लेकिन किसान भाइयों जो सिंचाई होती है वो मौसम के अनुसार निर्भर करती है। मिट्टी में किस तरीके से पानी सोख रहा है, कितने दिन पे हो रहा है। बारिश से सिंचाई ना करें, गर्मी के दिन पे आठ से दस दिन के अंतराल पे आप सिंचाई कर सकते हैं। जिस समय फूल और फल बन रहे हो उसमें सिंचाई करने में कोई परहेज ना करें फूल और फल बनते समय। बाकी किसान भाइयों आप सुबह शाम सिंचाई करें, गर्मी में दोपहर में सिंचाई ना करें और बहुत ज़्यादा पानी ना भरें। और अब बात आती है खरपतवार नियंत्रण कैसे करें। zucchini की फसल को मुख्यतः दो बार खरपतवार नियंत्रण की ज़रूरत पहली पड़ती है। पहली बार बुआई के बीस से पच्चीस दिन में, दूसरी बार चालीस से पैंतालीस दिन की अवस्था पर करें। पहली बार जब खरपतवार नियंत्रण कर रहे हो तो गुड़ाई करके जो मिट्टी है इसकी जड़ों पर चढ़ा दीजिए। दूसरी बार जो निराई गुड़ाई किसान भाई वो चालीस दिन के अंदर कर लें, ताकि पहली तुड़ाई से पहले जो है वो अगर आप खरपतवार नियंत्रण कर लेंगे तो कोई भी जो कीट है वो फूल पे जा कर के फल को नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि जैसे ही फल बनने शुरू होते हैं फल मक्खी वहाँ पे आ जाती है और वो जो है कीट पतंग जो होती है वो घासों के माध्यम से ही जो है वो ज़्यादा आती है। तो आप समय समय पर जो है खरपतवार नियंत्रण दो बार कर लीजिए। अगर आप हाथ से खरपतवार नियंत्रण नहीं कर सकते तो बुआई के दो दिन के अंदर आपको पेंडीमेथलिन लेना है, डेढ़ लीटर।
उसको आपको दो सौ लीटर पानी मिला करके स्प्रे करना है तो खरपतवार उग ही नहीं पाएंगे। और अब हम बात करते हैं कि आने वाले प्रमुख कौन से कीट इसमें कौन से आते हैं, उसको कैसे नियंत्रित कीजिए। देखिए, जो सबसे बड़ा कद्दू वर्गीय फसलों का दुश्मन है वो है फल मक्खी। जी हाँ, जो फल मक्खी होती है, चाहे वो कद्दू वर्गीय कोई सी फसल हो, इसकी जो है एक मुख्य समस्या होती है। वैसे ही चप्पन कद्दू यानी zucchini की भी जो है ये मुख्य रूप से समस्या है। सबसे पहले जो है किसान भाइयों, ये बाहरी त्वचा के माध्यम से अंदर जो है अंडे दे देता है। उसके बाद जो है इसके जो कीड़े, छोटे कीट हैं, वो फल की जो गुदा है उसको उसमें घुस जाते हैं, उसको खाते हैं, जिससे कि जो फल है वो गलना शुरू हो जाता है और बाद में गिर जाता है और सड़ जाता है। तो इससे जो है बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। जैसे मैंने अभी शुरू में भी कहा था आपसे कि खरपतवार नियंत्रण जो है समय समय पर करते रहिए। अगर आप समय पर खरपतवार नियंत्रण करेंगे तो फल मक्खी कम से कम आएगी। उसके नियंत्रण के लिए आप नीम का तेल ले सकते हैं या फिर आप इस दवा का भी स्प्रे कर सकते हैं। बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, आप उनका स्प्रे कर सकते हैं। बाकी किसान भाइयों, मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा कि खरपतवार आप नियंत्रण समय समय पे कीजिए। अगर आप समय समय पे खरपतवार नियंत्रण करेंगे, जो फल मक्खी है वो अटैक नहीं कर पाएगी, नहीं तो आप स्क्रीन पे दिखाई जा रही जो दवा है इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। जो हमारी अगली समस्या है, जो अगला कीट है वो है चेपा और थ्रिप्स। जी हाँ, ये कीट जो है ये पहले पत्तों का रस चूसते हैं, फिर जो है इसके कारण जो पत्ते हैं वो गिर जाते हैं और उनका जो कप का आकार हो जाता है वो मुड़ जाते हैं, जिससे कि जो है बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो इसके नियंत्रण के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है थाई मैथोएक्स पाँच ग्राम, पानी में पंद्रह लीटर मिला करके स्प्रे करना है, ये समस्या नहीं आएगी। जो काली भुंडी होती है वो भी काफ़ी बड़ी समस्या है। जो जो किसान भी जो काली भुंडी होती है ना, ये काफ़ी चमकदार भुंडियाँ होती हैं और ये किसान भाइयों जो है वो जो पेड़ पौधे हैं मुलायम मुलायम, जो मुलायम भाग है पौधे के, उसको पहले खाते हैं और इससे जो है वो सूखने लग जाता है पौधा। तो उससे बचने के लिए क्या करें, देखिए अगर ये शुरुआती अवस्था में आ रहा है तब आपको इसका तेज़ी से नियंत्रण करना है, क्योंकि अगर आप इसका नियंत्रण नहीं कर पाए जो पूरी फसल है उसको ये खा जाएगा। तो किसान भाइयों, इसके नियंत्रण के लिए जो है आपको मैलाथियान लेना है पचास ईसी, पानी मिला करके स्प्रे करेंगे, समस्या दूर हो जाएगी। और अब हम बात करते हैं कि कौन से रोग इसमें आते हैं। देखिए किसान भाई, जो सबसे प्रमुख इसमें रोग है वो पत्ते का चितकबरा रोग है। जी हाँ, ये पत्तों के विकास के समय आता है, जिससे कि विकास रुक जाता है, पत्ता पीला पड़ के नीचे गिरना शुरू हो जाता है। उसके नियंत्रण के लिए आपको लेना है इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही है, सात एम एल, दस लीटर पानी मिलाकर स्प्रे कीजिए, समस्या दूर हो जाएगी। जो हमारी अगली समस्या है वो है पत्तों पर सफ़ेद धब्बे बनना। इससे कारण जो पत्ते हैं वो सफ़ेद हो जाते हैं, फिर वो सूख जाते हैं। इसके नियंत्रण के लिए आप फंगस नाशी का स्प्रे करते रहें, ये समस्या नहीं आएगी। तो तीसरी समस्या वो है बैक्टीरियल सूखा। जी, इस रोग में जो पौधा है वो तुरंत सूख जाता है। उसके नियंत्रण के लिए किसान भाइयों कीटनाशक फोलियर का आपको समय समय पर स्प्रे करते रहना है, तब जो है किसान भाइयों ये समस्या नहीं आएगी। जैसे ही किसान भाई आपकी फसल जो है पचास से पचपन दिन में होगी, आपका उत्पादन मिलना शुरू हो जाएगा और मुलायम फल को तोड़ करके आप मंडी में बेचना शुरू कर दीजिए। इसका जो औसत रेट होता है वो आमतौर पर चालीस से पचास रुपए किलो का होता है और कभी-कभी जिसका जो मार्केट रेट है काफ़ी अच्छा होता है स्टार्ट में, तो वहाँ पे आपको सौ से एक सौ बीस रुपये किलो का रेट देखने को मिलता है। और एक एकड़ में जो है आपको लगभग 200 से 250 क्विंटल तक का रेट देखने को मिलता है। एक यानी उत्पादन जो है वो आपको 200 से 250 क्विंटल का देखने को मिलता है और लागत केवल 15 से बीस हज़ार के आसपास की आती है। तो अगर आपको यहाँ से अच्छा रेट मिल गया तो आप एक जो है एकड़ में बहुत ही आसानी से यहाँ से 5 से 6 लाख रुपए कमा सकते हैं और फिर 4 से 5 महीने में। तो ये जो चप्पन कद्दू या फिर zucchini ki kheti है ये आपके लिए सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकती है और इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया, उस वीडियो में मैंने आपको पूरी जानकारी दी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर अगला वीडियो कौन सा देखना चाहते हैं आप उसके बारे में भी कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।